दोस्तो टीवी जगत की दुनिया ऐसी है जहाँ पर हर एक शक्स की काबिलियत बात में और उसके लुक्स को पहले देखा जाता है एक शक्स की खुबसूरती उसके परसनालिटी और उसके लुक्स हर एक चीज इंडस्ट्री में मुकाम और एंट्री दोनों के लिए काफे ज़ादा ज़रूरी होते हैं लेकिन आक्टिंग का जगत की धारना को कई अभिनीत्रियों ने गलत साबित भी किया है जी हाँ दोस्तों टीवी इंडस्ट्री में कई सारी असी अभिनीत्रिया हैं जिन्होंने कम हाइट होने के बावजूद भी टीवी इंडस्ट्री में एक सफल और एक अलग ही मुकाम हासिल किया है और उन सबी लोगों के लिए एक example set किया है जो कि काबिलियत होने के बाद भी अपनी छोटी सी कमी की वज़ा से खुद को आगे बढ़ने से रोग देते हैं इसलिए आज के माले इस वीडियो में हम आपको ऐसी ही अभिनेत्रियों से रूबरू करवाने वाले हैं तो भी देर ना करते हुए जल्दे से स्टार्ट कर लेते हैं ये शानदार वीडियो और रूबरू हो जाते हैं टीवी जगत के उन्हें अभिनेत्रियों के बारे में नबर एक टीना दत्ता जी हाइस लिस्ट में सबसे पहला नाम शामिल करने वाली अभिनेत्रियों है टीना दत्ता जोकि अपने शो उत्रण से इतने जादा आफ फेमस हुई थी कि भले ही आज ये इस शो में नजर ना आ रही हूँ लेकिन लोगों के बीच इनका क्रेज आज भी पहले की तरह ही कायम है आज भी लोग इनके उतने ही दिवाने हैं लेकिन अगर बात की जाएं इस गमदार अभिनेत्रि की हाइट के बारे में तो आपको बता दे कि टीना दत्ता महस पाच फूट एक इंच की है जोकि काफी कम हाइट है लेकिन बावजो दिस के इन्होंने अपने टैलेंट से खुद को हमेशा उचाईयों पर रखा है नमबर दो दिपिका ककर कलस टीवी के मुस्ट पॉपुलर शो रहे ससुराल सिमर का में सिमर का केरदान इभा कर हर एक शक्स के दिलों में बस जाने वाली अभी नेत कि अबिनेत्री की हाइट के बारे में तो आपको बता दे कि इपिका ककड की हाइट महस 5 फूट 1 इंच है जो की काफी कम है लेकिन बावजुद से आज लोग इनके टालेंट के बदॉलत ही पहचानते हैं नाकि इनके हाइट के बदॉलत नमबर तीन हैली शाह जब भी बात के साथ दर्शुक की दिलों में बसी है लेकिन अगर बात की चाहे टीव इंडस्टी की पॉपुलर अभीनेत्री में से एक हैली शाह की हाइट के बारे में तो आपको बता दे कि इनकी हाइट महस पॉट दो इंच की है जो कि अभीनेत्री के लिए काफी काम है लेकिन बावजू दिसके इन्होंने अपनी इस कमी को अपने टालेंट की बदौलत इसे नजर अंदास करवाया है नबर चार रुया शुकला नाटी पिंकी के लंबी लफ स्टॉरी शो से घर-घर में फेमस और मशूर होने वाली अदकारा रुया शर्मा भी हमारी से लिस्ट में अपना नाम शुमार कराती हैं जिन्होंने अपने इस शो पिंकी के किरदार को बखुवी निभा कर सभी का दिल जीता है लेकिन बात की चाईज दमदार अधाकारा की हाइट के बारे में तो आपको बता दें कि इस सीरियल में नजर आने वाली रुया शर्मा की हाइट महस चार फुट दस इंच है जो की व बात करें इस दमदार और खुबसूरत अधाकारा की हाइट के बारे में तो आपको बता दे दोस्तों कि रश्मी देसाई की हाइट पाच फुट तीन इंच है जो कि यू तो इतनी कम हाइट है नहीं लेकिन अगर टीवी इंडस्टी की दूसरी अभी नित्रियों से इनकी हा जगत का एक काफी बड़ा और जानामना नाम बन गई है नबर छे जन्नत जुबैर कलस टीवी के पॉपलर शो फुलवा में छोटी फुलवा का किरदा निभा कर कम उम्र में ही दर्शकू का काफी जादा दल जीत लेने वाली और दर्शकू की द्वारा सरहना और पॉपुल लेकिन बता दी कि स्टाइल और ग्लामर संदा से हर किसी के दिल में बस जाने वाली अभी नीत्री जन्त सुबैर महस पाच फुट एक इंच की है नमब साथ शिलपा सिंदे भावी ची घर पर हैं और बिग बॉस जैसे धेर सारे टीवी शोस के साथ साथ सभी का दल जीतने व हाइट महस चार फुट ग्यारा इंच है दोस्तों जी हां जिसे इन्होंने कभी भी अपनी कमजोरी नहीं बनने दिया जी हां अगर टीवी चगत में कोई ऐसी अभिनेत्री है जो बेहत कम हाइट होने के बावजूद भी टीवी चगत पर राज कर रही है तो वो अभिनेत्री है जी हां जिन्होंने साल 2011 में आई शो बाबा ऐसो वर ढूंडों में छोट इसी भारती का किरदार निभाया था और अपने इसी करदार से छोट इसी भारती दाशकों की दिलों में बस सी गई थी लेकिन वहीं अगर बात के जाईस करदार को खुबसूरती से निभाने वाली अभिनेत्री जुही असलम की हाइट के बारे में तो बल दोस्तों आपको बता दे कि इनकी हाइट तीन फुट पाचिंट है लेकिन इतनी कम हाइट होने के बावजूद भी इन्होंने सभी को अपना दिवाना बनाया हुआ है जो कि सभी के लिए एक मिसाल है तो दोस्तों इन अभी नेत्रियों की कम हाइट के बारे में जानकर आपको क्या कुछ कहना है आप हमें कमेंट बॉक्स में पर साथ इसाथ टीवी जगत से जुड़िया से ही और मसालिदार खबरों और वीडियोस को देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें